पुत्रे थे चुराप प्रचाप प्रसार तेस करते हुए नजर आये थे और ये भी दिखा गया था कि बहुत सो समझ करके टिकट दिया गया था क्या है वो उसी का फायदा यहां पर मलता हुआ नजर आ रहा है निश्चत रूप से इन सारी चीजों का कंबाइन इफेक्ट आय वसंद्रा राजे के चहरे पर बीजेपी सत्ता में आई थी 163 सीटे जीती थी मतलब कॉंग्रेस का सूपड़ा साफ कर दिया गया था बीजेपी की तरफ से तो आप कह रही है कि पीम मोदी के विजन पर बीजेपी जो है आगे बढ़ रही है बड़ी खबर पहले रूप कर बीजेपी के ही फेवर में जाता हुआ दिखाई दे रहा है डूदू से बीजेपी का जीत का खाता खुल चुका है राज़स्थान की 99 सीटों का पहला नक्तीज़ा आ चुका है दूदू से बीजेपी के प्रेमचंद बैर्वा चुनाव जीत गए है वही डूदू जिसको लेकर जब जिला बनाया गया तो सवाल उठे कि आखर जिला बनाने की क्या स्थिती थी दूदू में कहा ये जा रहा था कि कॉंग्रेस का जो समर्थन निर्दले प्रत्याशी के तौर पर किया गया था वो प्रत्याशी जो कॉंग्रेस का टिकट हासिल कर चुकर बीजेपी को बोहरा देंगे लेकिन दूदू से BJP के प्रेम्चन बैरवा जीद गए हैं। रुजहान में भी शुरुवात BJP के अलका जी और ये नतीजे में भी BJP आगे। ये वही है ना बोहनी अच्छी हुई तो आगे भी बिलकुल अच्छा होता जा रहा है। और दूदू तो पंचायत से इन्होंने जिला बना दिया था। गोश्रावीर सरकार की आप देखिए कि अती थी कि उन्होंने ना क्राइटेरियाज देखे ना बजटी एलोकेशन किया सिर्फ रेवडी बांटी और इसे साब से करने की कोशिश की कि जनता भरम जाएगी लेकिन जनता ने सब्सक्राइब